Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज की इस वीडियो में देख लेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है उनके लिए हम Economics का Economics का Economics का पेपर लेके आए, जिसमें मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए। देखो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है कि सीमांत उपयोगिता का अर्थ क्या होता है। सीमांत उपयोगिता का की अवधारणा को सूत्र एवं उदाहरण की सहायता से समझाइए। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होता है। अब जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप कैसे करके क्वेश्चन को करके आएंगे मैं आप आज को बता दूंगा, बिल्कुल शॉर्ट तरीके से, शॉर्ट में याद हो जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, बस यहाँ से लेकर बस यहाँ तक लिख देना और बाकी कुछ नहीं है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका उदाहरण हो जाएगा, यदि उदाहरण पूछे तो कर देना, वरना एग्जाम्पल मतलब परिभाषा यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देना, बस हो जाएगा काम। समझ रहे हो ना? तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मैं शॉर्ट में सब कुछ वीडियो बनाता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। देखो बोला गया है जब उपभोक्ता किसी वस्तु की अनेक इकाइयों का उपभोग करता है तो उपभोग की जाने वाली अंतिम इकाई को सीमांत इकाई तथा उससे प्राप्त होने वाली उपयोगिता को सीमांत उपयोगिता बोलते हैं। अब जो उपयोग उससे होने वाली, जो प्राप्त होने वाली जो उपयोगिता होती है उसको सीमांत उपयोगिता बोलते हैं, और जो अंतिम इकाई प्राप्त होती है उसे अंतिम इकाई, उसके सीमित कह सकते हैं सीमांत इकाई बोलते हैं। तो ये दोनों यहाँ से यहाँ तक माइंड कर लेंगे। अब क्या होगा, सीमांत उपयोगिता जो उपयोगिता थी उस उपयोगिता से मार्शल का जो अभिप्राय था, एक मार्शल नाम के व्यक्ति थे, बुद्धिमान कह सकते हैं, और ये फिर विद्वान थे मार्शल नाम के। उन्होंने मार्शल ने क्या किया, किसी वस्तु, उन्होंने कहा कि किसी वस्तु के विशेष पर उपभोग की जाने वाली वस्तु की अंतिम इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता से है। और उन्होंने कहा कि जो सीमांत उपयोगिता की जो व्याख्या करते हुए, अब सीमांत, सीमांत उपयोगिता की व्याख्या किसने की, किसने की कह सकते हैं बोल्डिंग ने की। अब बोल्डिंग ने कहा, बोल्डिंग ने लिखा है या फिर कहा है कि वस्तु की किसी मात्रा की सीमांत उपयोगिता, उनकी जो कोई वस्तु है उनकी मात्रा की सीमांत उपयोगिता उसकी कुल उपयोगिता में वृद्धि है, जो कि उपभोग में एक और इकाई के फल, परमाणु स्वरूप कह सकते हैं या परमाणु स्वरूप होती है। अब उन्होंने सिंपल बता दिया, जो कह सकते हैं जो बोल्डिंग थे उन्होंने बताया, उन्होंने अपनी भाषा में लिखा कि भैया एक बात बताओ, उन्होंने कहा कि वस्तु की जो वस्तु की किसी मात्रा की सीमांत उपयोगिता, मतलब कोई वस्तु है उसकी सीमांत उपयोग कर रहे हैं हम लोग, उपयोगिता, उसकी कुल उपयोगिता में वृद्धि है, उसकी कुल उपयोगिता में क्या है, वृद्धि है, जो कि उपभोग में एक कह रहा है उपभोग में एक और इकाई के फलस्वरूप या फिर परिमाण स्वरूप होती है, ठीक है, उनके फलस्वरूप होती है या फिर उसके परिमाण स्वरूप होती है। उसके बाद उन्होंने कहा ठीक है, उसके बाद में जो वर्डिंग थे उन्होंने अपना भाषा में लिख दिया ये बात। उसके बाद में उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि एग्जाम्पल में ये बताया यदि कोई उपभोक्ता, यदि कोई उपभोक्ता वस्तु की पाँच इकाइयों का प्रयोग करता है, उन्होंने उदाहरण बताया कि कोई मान लो उसकी पाँच यूनिट का, इकाई का मतलब होता है यूनिट, पाँच यूनिट का काम करता, उपयोग करता है तो उसे सत्तर कुल उपयोगिता प्राप्त होती है। उन्होंने कहा यदि पाँच यूनिट का वो उपयोग करता है तो उसे सत्तर कुल उपयोगिता प्राप्त होती है, तो पाँच से उन्हें सत्तर प्राप्त होती है, ये बोला गया। यदि वह छठी इकाई का उपयोग करता है, मान लो वो छठी, पाँच से पहले पाँच करता था, अब वो छठी करता है, मतलब छठवीं करता है, तो उसे, तो उसे प्राप्त होने वाली कुल उपयोगिता बढ़कर पिछहत्तर हो जाती है। देखो वो पहले पाँच करता था तो उसको उपयोगिता कितनी थी, सत्तर थी। अरे उसने कह दिया पाँच से अब एक और बढ़ा दिया उसने, छह करने लगा, तो उसने कितना करा, बोल करा पिछहत्तर हो गया, कितना होगा पिछहत्तर। अब देखो यहाँ से यहाँ तक कितना बढ़ा, पाँच, यहाँ से यहाँ तक कितना बढ़ा, एक, तो एक बराबर कितने के, पाँच के, यहाँ बोला गया है, तो यही बोला गया है, तो पिछहत्तर कह रहा है। अब देखो मैं आपको निकाल रहा हूँ उसको पूरा बताऊँगा आपको। तो उसके बाद कह रहा है इसका अर्थ यह हुआ कि छठवीं इकाई का प्रयोग करने पर उसका या उसको प्राप्त होने वाली कुल उपयोगिता पाँच की वृद्धि हुई। यही तो ना, एक बराबर पाँच की, मैंने कहा ना एक बराबर पाँच के, पाँच की वृद्धि हुई, और इस प्रकार सीमांत उपयोगिता पाँच होगी। तो इस प्रकार जो सीमांत उपयोगिता होगी वो पाँच होगी। अब उन्होंने, आप कभी भी सीमांत उपयोगिता की बात करें तो इस प्रकार से निकालते हैं, तो उपयोगिता कितनी होगी, पाँच होगी। अब यहाँ देखो रहा है सूत्र कौन सा होगा, तो सूत्र आप ये वाला लगाएँगे। देखो, देखो M U N T U N minus T U N minus one, देखो इस प्रकार से। और देखो जो एम यू एन देख रहे हैं तो एन क्या, एन भी सीमांत इकाई यूनिट की सीमांत उपयोगिता है, कुल प्राप्त एन दे रखा है, तो ये पूरा दे रखा है, देख सकते हो। तो इस प्रकार से आपको एक्सप्लेन करना है, बस इतना करना था, तो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। ऐसे क्वेश्चन आपको सौ परसेंट एग्जाम में आते हैं, तो आप इस तरीके से तैयारी करिए। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.